मुख्यमंत्री manohar lal ने सुशासन की दिशा में एक कदम और आगे बढ़ते हुए हरियाणा में नई पहल की। सीएम ने हरियाणा में 5S शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा, स्वाभिमान और स्वावलंबन पर काम किया है ताकि हरियाणा का सुचारू रूप से विकास हो सके। मुख्यमंत्री ने हरियाणा में परिवार पहचान पत्र की शुरुआत की ताकि गरीब तबके के लोगों को सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ मिल सके। एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री manohar lal प्रदेश के विकास के लिए कटिबद्ध हैं। सीएम की तरफ से कई योजनाओं की शुरुआत की गई, जिसका फायदा प्रदेश की जनता को हो रहा है। इसी कड़ी में हरियाणा में पीपीपी का आगाज हुआ। आपको बताते हैं कि क्या है पीपीपी। पीपीपी का मतलब है परिवार पहचान पत्र। प्रदेश के 2 करोड़ 80 लाख लोगों के डेटा का विश्लेषण। दुनिया भर में परिवार पहचान पत्र जैसी व्यवस्था कहीं भी नहीं। लोगों तक बेहतर ढंग से पहुंचेगा योजना का लाभ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी हरियाणा की इस अनूठी परियोजना का अध्ययन करने के लिए कहा है, जिसके बाद कई राज्यों ने अपनी टीम हरियाणा में भेजी। CM Manohar Lal पंचकुला में परिवार पहचान पत्र को लेकर आयोजित वर्कशॉप को वर्चुअल माध्यम से संबोधित कर रहे थे, जिसमें CM Manohar Lal ने कहा कि वर्तमान सरकार की तरफ से पात्र लोगों को सभी तरह की सरकारी योजनाओं और सेवाओं का लाभ देने की अवधारणा को साकार करने के लिए हरियाणा परिवार पहचान पत्र परियोजना शुरू की गई थी।
इनकम का वेरिफिकेशन एक बहुत बड़ा क्रूशियल एक काम है। इसमें ज़रा भी हमने अगर थोड़ा सा इस चीज़ को इग्नोर किया तो उसकी कहीं ना कहीं निराशा जनता में आएगी या कोई भी परेशानी का कारण बनता है। ये ठीक है, अभी एक वर्ष का ये समय ऐसा है जहाँ हमें थोड़ा स्ट्रिक्ट तो नहीं होना, लिबरल जितना हो गए हो गए हैं। इसकी अगर वेरिफिकेशन में कोई चीज़ कमियां पाई जाती हैं तो इसको आने वाले समय में तैयारी हम रखें और उसको एकदम ठीक उसको करेंगे। और एज इसके इनकम के वेरिफिकेशन के साथ साथ कुछ एम्बिग्यूटीज़ मैंने देखी हैं कि जैसे एज का कॉलम है, बहुत जगह पर ज़ीरो एज लिखी है। अब ज़ीरो एज का तो कोई कारण नहीं बनता है, एज तो निश्चित रूप से इसके डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से ऑटो कैलकुलेट होती है। तो डेट ऑफ बर्थ का वेरिफिकेशन ये जहाँ कहीं कम है उसको ठीक से करें, डॉक्यूमेंटल करें। जिसका डॉक्यूमेंट नहीं है उसके लिए भी जो आपको प्रोसीजर बताया गया है उस प्रोसीजर के हिसाब से इनकम यानी डेट ऑफ बर्थ एक बार सुनिश्चित करके वेरीफाई ज़रूर करें और जिस किसी का एक बार हो जाएगा उसकी बाद में कठिनाई इसकी नहीं आएगी। कई बार दो दो जो दो दो ऐसे जो फैक्टर्स हैं उनके, उनको क्लब करके भी हमको देखना चाहिए। जैसे एज और इनकम है, अब एज किसी लिखी है मानो दो साल, एक साल, तीन साल, पाँच साल, और इनकम लिखी है उसकी दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख रुपया, तो एक एक छोटी एज का बालक है, बच्चा है, अभी स्टूडेंट है, तो उसकी इनकम दो ढाई लाख रुपया कहीं लिखी गई है, तो इसको एक ऑटो मोड में आकर के भी उसको ठीक करने का काम हमको करना चाहिए। इन चीज़ों का जहाँ जहाँ डिस्क्रिपेंसी है उसको हम देखें। और कभी-कभी इनकम और एज का जैसे मैंने बताया, ऐसे एज और ऑक्यूपेशन का होता है। ग्रुपिंग जब वो करेंगे एज और ऑक्यूपेशन, बालक है छोटा है उसका फिर हमने ऑक्यूपेशन लिखा है वो फार्मर है, वो एडवोकेट है, वो डॉक्टर है, तो इसका मतलब ये संभव हो ही नहीं सकता है। दस वर्ष का, आठ वर्ष का, पाँच वर्ष का, पंद्रह वर्ष का, तो ऐसे एज ग्रुपिंग के साथ भी हमको ये एक बार इसको मिलाना चाहिए। ऑक्यूपेशन और इनकम इसको भी हम देखें। ऑक्यूपेशन मानो बहुत अच्छा ऑक्यूपेशन में लिखा है, कोई डॉक्टर है, कोई प्रोफेसर है, कोई मानो अधिकारी है, यानी जिनकी तो इनकम सैलरीड है उसमें समस्या नहीं आएगी, अपने आप हो जाएगा, लेकिन जिनकी सैलरीड नहीं है इनका ऑक्यूपेशन और इनकम इसका भी मिलान करना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को यदि हम करेंगे तो एक डाटा हमारा गोल्डन हो जाएगा, और गोल्डन होने के बाद इन सब चीज़ों की आगे संतोष होगा। तो ऐसे जो विषय हैं, फिर ग्रुप में हमारा जैसे ग्रुप है पहला मानो डेथ, बर्थ और मैरिज रजिस्ट्रेशन, ये भी बहुत आवश्यक है। इसमें भी बर्थ और डेथ की रजिस्ट्रेशन तो मुझे लगता है शायद थोड़ा फिर भी ठीक हुआ है, मैरिज रजिस्ट्रेशन इसमें कहीं ना कहीं लोग वॉलंटरली आके करते नहीं हैं, तो इसका क्या सिस्टम बनाया जाए इस पर भी ज़रूर विचार विचार करना चाहिए। और मैरिज में ऑटोमेशन उसका आना चाहिए कि मैरिज में लड़की या लड़का जिसकी मैरिज हुई है तो निश्चित रूप से एक स्थान से, एक परिवार से नाम उसका दूसरी जगह तरफ ट्रांसफ़र हो, ताकि उसका जो रिजल्ट है उसको ठीक मिलना चाहिए।
हालाँकि पहले नागरिकता की पहचान के लिए आधार कार्ड की व्यवस्था थी, लेकिन समाज में परिवार जिसमें बच्चे से लेकर वृद्धजन होते हैं, उनके डेटा की सटीक जानकारी के लिए समुचित व्यवस्था पहले नहीं थी।
खुशी की बात है कि आज गौरौला जी भी हमारे साथ जुड़े हैं, और क्योंकि गौरौला जी स्वयं और उमाशंकर जी ने इस सारे प्रोजेक्ट को बहुत बारीकी से जा कर के शुरू किया था। ये ठीक है कि उसकी कंसेप्ट को लाने में एक विचार 2014 में ही हमारे मन में आया था कि किसी भी व्यक्ति की पहचान के लिए आधार तो हमारा यानी सिटीज़न का बना होता है, लेकिन आधार एक व्यक्ति का, एक सिटीज़न की पहचान होती है, जबकि अपने यहाँ समाज में परिवार एक इकाई होती है जिसके इर्द गिर्द पूरा समाज जो है वो बटा रहता है और परिवार की चिंता सबको अपनी करनी होती है। उसमें आ, हर आयु वर्ग के लोग होते हैं, आ, हर व्यवसाय करने वाले लोग होते हैं, कोई बच्चे होते हैं अपनी पढ़ाई कर रहे होते हैं, तो इन्फेंट से लेकर के और ओल्ड मैन तक इन सब की चिंता करने वाला परिवार का कोई एक मुखिया होता है और उसका जब तक डाटा सारा हमारे पास नहीं हो तो कम से कम सरकारी योजनाओं का लाभ जिस प्रकार से हम एक वेलफेयर स्टेट के नाते करना चाहिए वो करना हमारे लिए बड़ा कठिन है, संभव नहीं है। और उसमें भी ठीक डाटा मिलने के बाद ही इसकी जानकारी मिलती है कि किस प्रकार की योजनाओं की आवश्यकता ये समाज में है और कौन उसका पात्र व्यक्ति है, कौन अपात्र है। तो इन सब चीज़ों की जानकारी हम लेते हुए आगे बढ़ रहे हैं। एक चीज़ हमको पता होगी कि 2011 का जो सेंसस था उसके आधार के ऊपर एक एस डाटा भी बना था। उस एस डाटा के आधार पर बहुत सी देश की और प्रदेश की योजनाएँ चलती थी, लेकिन चूँकि वो 2011 के ऊपर डिपेंडेंट है, 11 से लेकर आज 2000 यानी जब हमने ये बनाना शुरू किया था तो उस समय भी 2022 तक लगभग 11 साल बीत चुके थे। 11 साल में तो बहुत परिवर्तन हो जाते हैं, लोगों की आर्थिक स्थिति, उनके बच्चों की शिक्षा के नाते स्थिति और उनका जो भी कोई प्रभाव क्षेत्र है वो अदल बदल होता है। लोगों के एड्रेसेस चेंज हो जाते हैं, परिवार की रचना बदल जाती है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए और इस विषय को शुरू किया गया।
मुख्यमंत्री ने कहा कि 2011 की जनगणना के डेटा के अनुसार ही प्रदेश में बहुत से कल्याणकारी योजनाएँ लागू की जा रही थी। अधिकारियों के सहयोग से परिवार पहचान पत्र को शुरू किया गया, जिसके बेहतरीन नतीजे भी सामने आ रहे हैं। सीएम ने अधिकारियों से परिवार पहचान पत्र के प्रति लोगों का संतुष्टि स्तर और अधिक बढ़ाने का आह्वान करते हुए कहा कि परिवार पहचान पत्र के आने से पहले अपात्र लोग भी सरकार की कल्याणकारी योजनाओं का लाभ उठा लेते थे और पात्र लोग वंचित रह जाते थे। आज सरकार के पास परिवार की सही जानकारी होने से पात्र लोगों को सभी योजनाओं का लाभ घर बैठे ही मिल रहा है, जिसमें old age pension, BPL card सहित अन्य कल्याणकारी योजनाएँ शामिल हैं।
इनकम एक ऐसा बेस है जिसके कारण से हम सबका वर्गीकरण करते हैं कि ये लो इनकम ग्रुप है, ये मिडिल इनकम ग्रुप है, ये हाई इनकम ग्रुप है और हमारी स्कीमें भी इनकम के ऊपर बेस्ड हैं। तो उस आय के नाते से बहुत लोगों ने अपनी आय को थोड़ा सा कम करके यानी हमको बताया है। जिन लोगों की आय बिल्कुल एकदम सुनिश्चित है, खास करके सरकारी कर्मचारी, उनकी आय सुनिश्चित है, उसकी सैलरी कितनी है वो सब कुछ पता लग सकता है। लेकिन सभी लोग कर्मचारी नहीं होते, जो कर्मचारी अधिकारी नहीं है उनके अलावा जैसे समाज में अपना काम करने वाले सेल्फ एम्प्लॉयड, उनका आसानी से और अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। तो अभी तो एक बार जैसा उन्होंने डिक्लेयर किया और डिक्लेरेशन के बाद फिर हमने उसको दोबारा चांस भी दिया कि आप इसको ठीक करके और भरें, वो भी दिया। और इसके बाद वेरिफिकेशन अपने यानी जो टीम है उसमें चाहे एलसी है, चाहे उसमें ब्लॉक लेवल के लोग हैं या जिला लेवल के लोग हैं, जोनल हैं, सब टीमों ने मिलकर उसको ठीक किया है। फिर भी शिकायतें बहुत हैं। कुछ लोग तो अभी भी कहते हैं कि हमारी इनकम ज़्यादा लिखी गई है, इसको कम करना है और इसके लिए हमने थर्ड पार्टी असेसमेंट का भी एक सिस्टम बनाया है। उस थर्ड पार्टी असेसमेंट में भी आप सब लोगों के ज़िम्मे कुछ ना कुछ काम लगा है। आपके अलावा भी बहुत ऐसी प्राइवेट एजेंसीज भी हैं, हमारे सीआईडी के लोग भी स्थान स्थान पर जा कर के कुछ ना कुछ जानकारी हमको देते हैं। तो एक थर्ड पार्टी असेसमेंट से कई चीज़ें ठीक भी हो रही हैं। हमने कुछ पैरामीटर्स और भी रखे थे, जैसे पावर बिल का पैरामीटर रखा तो पावर का जो बिजली का जो बिल है वो थोड़ा कंट्रोवर्शियल इसलिए हो गया कि हमने उसको इनकम का फाइव परसेंट जो है मोटे तौर पर उसको आ, माना कि बिजली का बिल होता है। तो फाइव परसेंट के आधार के ऊपर जब इनकम का आकलन किया तो शिकायतें काफ़ी आई। हमने उस फाइव परसेंट को थोड़ा सा डिविएट करके अलग आया, हटाया, वन एट्टी को नौ हज़ार के बजाय बारह हज़ार किया। अब हमने बारह हज़ार को भी समाप्त कर दिया है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जब इनकम की वेरिफिकेशन करने के लिए हमारे जो ए की टीम उनके पास शिकायत पहुंचती है तो वेरीफाई करने के लिए उसका आधार एकदम मैथमेटिकल तो हम ना माने, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा उसका इनकम का बिल है तो वो कहीं ना कहीं उसको एक इंडिकेशन हो सकता है उसकी इनकम का, या अब अदर कंज्यूमेबल जो उसके हैं परिवार के, वो भी एक आधार अपना बन सकता है कि उसका मकान कैसा है, उसके पास गाड़ी है तो कौन सी गाड़ी है, यानी कार है तो निश्चित रूप से वो एक अस्सी से ऊपर जाएगा ही जाएगा। स्कूटर रखने वाले के बारे में हम कह सकते हैं कि आज यानी पंद्रह हज़ार रुपया महीना कमाने वाला व्यक्ति भी स्कूटर थोड़ी यानी दूरी तक चलाने करने के लिए रख सकता है। तो ये अनुमान हमको अपने आप लगाना है उन्हें इंडिकेशन के हिसाब से कि इसकी इनकम कौन से स्लैब में आएगी, वो एक पचास से एक अस्सी का है या एक अस्सी से ढाई का है या ढाई से ऊपर का है, तो वो स्लैब हमको ध्यान करते समय थोड़ा लीनियंसी बरतना इसलिए कि आखिर पब्लिक की इच्छाओं के अगेंस्ट तो हम नहीं जा सकते, लेकिन इतना सख्त होकर के हम ना करें कि उसको किसी एक स्लैब से नीचे से उतार यानी उठा करके ऊपर के स्लैब में छोटी सी बात के लिए हम डाल दें। मतलब ये उदाहरण परिवार पहचान पत्र का तो नहीं है, लेकिन एक उदाहरण ऐसा मैं देता हूँ, कभी-कभी गलती कैसे हो जाती है। अभी तीन दिन पहले मैंने एक चालान किसी एक गाड़ी का एक हमारे अधिकारी ने किसी ने किया, और चालान क्या था कि उसमें जो उसका जो बिल कटा हुआ है, जो उसका ई रवाना, वो है चौवन पॉइंट आठ आठ मीट्रिक टन, और वो चालान करने वाला लिखता है कि इसमें अप्रोक्सीमेट वजन पचपन मीट्रिक टन है, इसलिए एक मीट्रिक टन का गैप पाया गया, जबकि देखा जाए तो गैप था point one two metric ton का, उसने एक मीट्रिक टन गैप डाल करके उसका चालान।
मुख्यमंत्री manohar lal ने कहा कि परिवार पहचान पत्र को लेकर आए संबंधित त्रुटियों को सही करते समय अधिकारी इस बात का ध्यान रखें कि लोगों में किसी प्रकार की निराशा न हो और परिवार पहचान पत्र के प्रति जनता में विश्वास और मजबूत हो। साथ ही साथ इस परियोजना की सफलता के लिए लोगों से मिलने वाले बेहतरीन सुझावों को भी शामिल करने की दिशा में काम करें।
हमारे यहाँ इस प्रयोग को पहली बार किया जा रहा है और पहली बार करने के बाद बहुत आँखें इस पर लगी हैं कि हरियाणा इस प्रकार का जो एक मॉडल बनाया है जिसमें सोशल इंजीनियरिंग, यानी अभी तक सोशल इंजीनियरिंग के बड़े फार्मूले निकाले जा रहे हैं जातियों के हिसाब से कि सोशो इकोनॉमिक में, यानी इकोनॉमिक को छोड़ दिया और सोशो फैक्टर ज़्यादा लेकर कि इस जाति का, इस जाति का, उसके हिसाब से सब स्कीम्स बनती हैं। लेकिन हम धीरे धीरे उसको दोनों फैक्टर्स को, सोशो तो हमने रखना ही रखना है, इकोनॉमिक फैक्टर भी इसमें लेके आना है कि आखिर परिवार की इकोनॉमिकल उसकी पोजीशन क्या है, स्थिति क्या है, उसके हिसाब से उसको स्कीम्स का लाभ दिया जाए, ताकि आखिर तो एक अर्थ प्रधान जो इस प्रकार का आज हमारा समाज है, इसमें इनकम कितनी है, वो खर्च करने की कितनी कैपेसिटी उसकी है, तभी जा कर के खर्च करने की स्थिति में आएगा और अपने सिस्टम को अपने आप लेकर के आगे बढ़ेगा। आज कमज़ोर परिवारों को हम बहुत कुछ देते हैं और उसके साथ साथ हम ये भी चाहते हैं कि कोई व्यक्ति यानी आर्थिक दृष्टि से कमज़ोर न रहे, न रहे तो उसका इनकम का भी साधन बढ़े, रोज़गार उसको मिले, तो परिवार पहचान पत्र को ऐसे सब विषयों के साथ हम जोड़ते हैं। चाहे हमारा नौकरियों का एच आर एम एस का विषय है अथवा एच के आर एन का विषय है अथवा उद्योग का विषय है अथवा फार्मर्स हैं उनकी भी कितनी ज़मीन है, कितनी उनकी इनकम है, ये सब चीज़ें एक दूसरे के साथ रिलेट करके जब पूरे दो करोड़ अस्सी लाख लोगों का हम डाटा यानी एक एनालाइज करने में हमारा सिस्टम सक्षम हो जाएगा, तब एक अच्छा जिसको कहना चाहिए एक प्रोजेक्ट ये देश और दुनिया के सामने हम रख सकेंगे। और उसमें से हम जो करना चाहते हैं वेलफेयर स्टेट के नाते, समाज का कोई भी व्यक्ति जो पात्र है, जो पीड़ित है, जो गरीब है, जो अभावग्रस्त है, उसको कैसे हम आगे बढ़ा सकें। सरकारों का वास्तव में तो चाहे वो हम यानी लेजिस्लेचर के लोग हैं, एग्जीक्यूटिव लोग हैं या फिर जुडिशरी के लोग भी हैं, इन सब चीज़ों की चिंता सब लोग मिलके करते हैं कि अपनी सोसाइटी को कैसे हम अच्छा बनाएं। उस अच्छा बनाने में, खुशहाल बनाने में परिवार पहचान पत्र एक टूल के रूप में काम करे, बढ़िया से हम आगे बढ़ सकें।
सीएम ने कहा कि प्रदेश के प्रत्येक परिवार को खुशहाल बनाने में परिवार पहचान पत्र परियोजना मील का पत्थर साबित होगी। कार्यक्रम में शामिल मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव वी उमाशंकर ने जानकारी दी कि आज 11 जिलों की वर्कशॉप आयोजित की गई है, जिसमें विभिन्न सत्रों में अधिकारियों से अच्छे सुझाव आए। प्रधान सचिव ने वर्कशॉप में आयोजित सत्रों को लेकर के भी जानकारी दी। इस अवसर पर हरियाणा परिवार पहचान प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी विकास गुप्ता और नागरिक संसाधन सूचना विभाग की सचिव सोफिया दहिया भी मौजूद थी। चंडीगढ़ से डॉक्टर थानेश्वर शर्मा की रिपोर्ट।